माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अक्टूबर माह के अंतिम पाँच दिनों के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए 27 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक का समय कैसा रहेगा, इन पाँच दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थितियाँ कैसी होंगी, कौन से शुभ योग बनेंगे, क्या तिथि होगी और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। कार्यक्षेत्र, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, व्यापार, नौकरी, दुकान, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, 27 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक की बात कर रहे हैं और इन पाँच दिनों में जो कन्या राशि के लोगों के लिए चंद्रमा की स्थिति होगी वो सप्तम और अष्टम भाव में होगी। ये दो भाव आपके सक्रिय अवस्था में रहेंगे। इन्हीं के आधार पर आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन होंगे। इसके अलावा इस सप्ताह की शुरुआत 27 अक्टूबर एकादशी तिथि से हो रही है, जो कि पापकुंशा एकादशी के नाम से जानी जाती है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है। भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है, साथ ही माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो इस दिन की शुरुआत आप ऐसे कर सकते हैं। इसके अलावा इस दिन त्रिपुष्कर योग बनेगा जो बेहद खास है। 30 अक्टूबर शरद पूर्णिमा का दिन है। ये एक ऐसी तिथि है जिसका इंतज़ार लोग वर्ष भर करते हैं, क्योंकि इस दिन चंद्रमा की जो किरणें होती हैं वो बेहद शुभ मानी जाती हैं। चंद्रमा अपनी 16 कलाओं से परिपूर्ण इस दिन होता है और माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर विचरण करती हैं, तो इसलिए ये जो दिन है ये विशेष दिन हो जाता है, सिद्ध दिन हो जाता है। चलिए सबसे पहले हम राशिफल के बारे में जान लेते हैं कि इन पाँच दिनों में आपके लिए क्या खास होगा। सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा आपकी सप्तम भाव में होंगे। सप्तम भाव आपका जो दाम्पत्य जीवन का भाव है, साझेदारी का भाव है, व्यापार का भाव है, तो ये समय आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। इस दौरान आपका दाम्पत्य जीवन सुधरेगा, आप अपने साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। वहीं कुछ रा, इस राशि के कुछ लोग अगर साझेदारी में काम शुरू करना चाहते हैं या पार्टनरशिप में काम करने का मन भी बना सकते हैं, तो उनके लिए इस समय काफ़ी हद तक सफलता मिलने की उम्मीदें बनी हुई हैं। लेकिन जब भी कोई काम आप शुरू करते हैं तो उसके बारे में अपने घर के बड़े बुजुर्गों से सलाह मशवरा ज़रूर लें। पिछले कुछ समय से अगर कोई दबाव था काम का आपके ऊपर, तो वो दबाव अब आपका खत्म होगा। इस सप्ताह में आप सबकी शिकायतों को दूर करेंगे, किसी को भी शिकायत का मौका नहीं देंगे और अपने प्रियजनों के साथ अच्छे से समय बिताएंगे। ये सप्ताह आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इस दौरान आपके जीवन में कुछ अच्छे बदलाव नजर आएंगे, कुछ सकारात्मक बदलाव इस दौरान आपके लिए होंगे।
जब चंद्रमा अष्टम भाव में जाएंगे तो अष्टम भाव हालांकि बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा, खासतौर से विद्यार्थियों के लिए। विद्यार्थियों के लिए इस समय अपने मन पर काबू करने का होगा, अपनी पढ़ाई पर वो ध्यान दे पाएंगे, योग का सहारा लेंगे, ध्यान का सहारा लेंगे, मानसिक रूप से भी स्वस्थ रहेंगे और अपने पिता के साथ अच्छे संबंध आपके बनेंगे। अगर पिता के साथ कोई नोकझोंक चल रही थी तो वो नोकझोंक समाप्त हो जाएगी। ये समय अपने बातचीत से हर तरह के कामों को आप सफल कर पाएंगे। आप अपनी बातचीत के ज़रिए इस सप्ताह में काफ़ी फ़ायदेमंद स्थिति में रहेंगे। कुछ चीज़ों के लिए परेशानी ज़रूर होगी जहां आपको संयम रखना होगा, कुछ चीज़ें परेशान कर सकती हैं, लेकिन ज़्यादातर कामों में आपको सफलता देखने को मिलेगी। पारिवारिक कार्यों में भी प्रगति होगी। इन पाँच दिनों में आपके लिए भूमि, मकान, वाहन इनकी खरीदारी के योग बन रहे हैं। अगर आप काफ़ी दिनों से खरीदारी करना चाहते थे या आपने देख रखा है, मकान देख रखा है, वाहन खरीदना चाहते थे, तो इन पाँच दिनों में उनकी खरीदारी हो सकती है। बड़े अच्छे योग बने हुए हैं। कारोबारियों को अपने किसी पूर्व में किए गए लाभ, पूर्व में किए गए किसी निवेश से लाभ होने का योग है, जिसके चलते मन उत्साहित रहेगा। बेरोजगार लोगों के लिए भी यहाँ रोजगार के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। किसी महिला मित्र या किसी बुजुर्ग की मदद से कोई पुराना अटका हुआ काम पूरा होगा। कोई सरकारी काम पूरा होने का योग बना हुआ है। नौकरी पेशा लोगों को उनकी मेहनत के बल पर सम्मान की प्राप्ति होगी। और महिलाओं और छात्रों के लिए तो ये पूरा सप्ताह ही अच्छा रहने वाला है। महिलाओं के लिए भी ये सप्ताह बेहद अच्छा रहेगा। घर परिवार में खुशियां रहेंगी। जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। धन वृद्धि के बड़े अच्छे शुभ संयोग बन रहे हैं। कहीं से अटका हुआ धन भी वापस आ सकता है। कार्यक्षेत्र में भी सुखद अनुभव रहेंगे। अपने सभी प्रोजेक्ट को समय पर पूरा कर पाएंगे। यात्राओं का योग भी है और कार्यक्षेत्र से संबंधित यात्राएं यदि होती हैं तो उनके काफ़ी बेहतर परिणाम आपके सामने आ सकते हैं। इस दौरान माता का आशीर्वाद आप ज़रूर लें। किसी काम के लिए जाते हैं तो उनका आशीर्वाद आपके आने वाले कष्टों से मुक्ति दिलाने में सहायक साबित होगा और उनके आशीर्वाद से आपके सभी कार्य संपूर्ण होते जाएंगे। किसी महिला की मदद से भी कार्य में उन्नति के योग बन रहे हैं। अगर आप ऑफिस में काम करते हैं तो वहाँ किसी महिला का सहयोग आपके बेहद काम आ सकता है। लव लाइफ में रौनक बनी रहेगी, आपसी प्रेम मजबूत होगा और कोई इस दौरान आपके रिलेशनशिप काफ़ी मजबूत होगा। कोई माता तुल्य महिला आपकी मदद कर सकती है, लेकिन सप्ताह के अंत में लापरवाही बिल्कुल ना बरतें। अनुकूल समय नहीं रहेगा आपके लिए। अपने रिश्तों को लेकर थोड़ी सी सावधानी आपको ज़रूर रखनी होगी। इस सप्ताह में आप भविष्य के लिए कुछ निवेश करने की योजनाएं भी बनाएंगे जो आपके लिए लाभकारी साबित होंगी। ऑफिशियल स्थिति की बात करें तो अपने कार्य को अपडेट करके रखें। आपके कार्य की जांच कभी भी हो सकती है, तो अपने कार्य को अपडेट करके रखें।
व्यापार यदि साझेदारी में करने की सोच रहे हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा समय है, तो आप पार्टनरशिप में बिजनेस शुरू कर सकते हैं और आप अपने व्यापार को, अपने कार्य को और आगे लेकर जा सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए अच्छा समय है। समय आपको अपने भाग्य का भी पूरा सपोर्ट मिलेगा। पूरा सप्ताह आपके लिए अच्छा रहेगा। जो युवा वर्ग है वो कम प्रयासों में भी अच्छे परिणाम हासिल कर पाएंगे, लेकिन अपने बड़ों के प्रति आपको अपने व्यवहार को अच्छा रखना होगा। स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां इस दौरान आपको देखने को मिल सकती हैं। कुछ सर्दी जुकाम आपको हो सकता है, बुखार, सिर दर्द, इन, इन ऐसी परेशानियों से आप परेशान रह सकते हैं। वाहन भी सावधानी पूर्वक चलाना है। आर्थिक लेन देन करते समय भी आपको सावधानी रखनी होगी। तीस अक्टूबर का जो दिन है ये शरद पूर्णिमा का दिन है। इस दिन माँ लक्ष्मी की उपासना पूरे विधि विधान से करें, क्योंकि माँ लक्ष्मी इस दिन शाम के वक्त पृथ्वी पर विचरण करती हैं। अपने घर के मुख्य द्वार पर एक दीपक जरूर जलाएं। जो दीपक होता है वो माँ लक्ष्मी का ही स्वरूप माना जाता है। कहते हैं जिसका मुख्य द्वार सुंदर होता है, दीपक जला होता है, वहाँ माँ लक्ष्मी जरूर प्रवेश करती हैं। तो इस दिन का लाभ ज़रूर उठाएं, उसका फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा। और इस दिन खीर बनाकर चंद्रमा की रोशनी में रखी जाती है, उसका प्रसाद बनाकर सुबह को ग्रहण उसे किया जाता है। कहते हैं उससे सभी रोग समाप्त होते हैं। तो इन कार्यों को आप तीस अक्टूबर के दिन, शरद पूर्णिमा के दिन ज़रूर करें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।